Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 एग्जाम के लिए admit Card जारी हो चुके हैं और आप इसको इसकी वेबसाइट exams dot N T A dot A C dot in oblique NEET oblique से आप download कर सकते हैं। अभी इसमें download कैसे करना है इसका मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा और इसमें admit Card में क्या-क्या आपको फिल करना है, कौन सी फोटो कहां पर पेस्ट करनी है और इसके क्या instructions हैं, इस विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। आप भी अपना admit Card download कर लें और देख लें उसमें आपका एग्जाम सेंटर कहां पर है। तो जैसे ही हम इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे, यहाँ पर click here for admit card लिखा हुआ है, इस पर या तो इस पर क्लिक कर देंगे या फिर यहाँ कैंडिडेट एक्टिविटीज में admit Card लिखा है, इस पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा हमारे पास। एप्लीकेशन नंबर फिल करना, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, सिक्योरिटी बिल फिल करने के बाद में सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका admit Card शो हो जाएगा। मैंने इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है इसमें हाइड कर रखी है। यहाँ आपके इसमें रोल नंबर होंगे। रोल नंबर आप एक बार चेक कर लेना, ये रोल नंबर आपके आगे तक भी काम आएंगे। ये यहाँ पर रोल नंबर होंगे और रोल नंबर के बाद आपके एप्लीकेशन नंबर होंगे। यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर के बाद में कैंडिडेट का नेम होगा, आपका नाम सही है, आप यहाँ एक बार चेक कर लेना, फादर नेम सही है यहाँ पर। इसके बाद जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीजें इस admit Card के फर्स्ट पेज पर होगी। मैं आपको बताऊं कि ये admit Card तीन पेजेस में download होगा। फर्स्ट पेज पर पर्टिकुलर्स होगी यानी कैंडिडेट की डिटेल्स होगी, second पेज पर पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ पेस्ट करना है और थर्ड पेज पर instructions हैं। तो किसी किसी कैंडिडेट के ये सेटिंग नहीं होती है इसमें एक्रोबेट में या पीडीएफ में, तो ये चार पेज में भी निकल जाता है, तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं तो आप अपना पीडीएफ का मार्जिन सेट कर लें, उसमें सेटिंग पर जाकर के पोर्ट्रेट पेज कर लें और ए फोर या फिर लेटर साइज सेलेक्ट कर लें, तो आपका तीन पेज में ये admit Card आ जाएगा। अब यहाँ आपकी कैटेगरी लिखी होगी और स्टेट एलिजिबिलिटी लिखी होगी, जो आपका स्टेट है यहाँ पर। इसके बाद में अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यस लिखा होगा, अदरवाइज नो लिखा होगा। यहाँ अगर, अगर कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, उसने स्क्राइब रिक्वायर्ड कर रखी है application form फिल करते समय, तो यहाँ पर उसका नाम लिखा होगा, नहीं तो एनए लिखा हुआ होगा। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी जो अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यहाँ यस लिखा, नहीं तो एनए लिखा हुआ होगा, उसमें ये टाइप लिखी होगी उसकी। इसके बाद यहाँ बार कोड होंगे और यहाँ पर कैंडिडेट के सिग्नेचर होंगे, आपको सिग्नेचर मिलेंगे और इसके बाद में यहाँ आपकी फोटो मिलेगी। तो ये सारी आप डिटेल्स एक बार चेक कर लें। इसके बाद में आगे यहाँ टेस्ट सेंटर की डिटेल्स शो होगी, कौन सा क्वेश्चन पेपर किस मीडियम ने आपने सेलेक्ट किया है, एग्जाम डेट और टाइम होगा। यहाँ जो रिपोर्ट करने का टाइम है वो ग्यारह बजे है, ग्यारह बजे आप रिपोर्ट कर सकते हैं। और क्लोजिंग टाइम है गेट क्लोजिंग का वो डेढ़ बजे का है। ये जरूरी नहीं है कि आप ग्यारह बजे ही पहुंचे, आप डेढ़ बजे से पहले पहले पहुंच जाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन समय पर आप पहुंच जाएं तो उसके लिए ठीक ही है इसमें। ये टाइमिंग रहेगा दो बजे दोपहर से स्टार्ट हो जाएगा एग्जाम और पांच बज के बीस मिनट तक रहेगा, ये टाइमिंग है इसमें। यहाँ सेंटर के नंबर लिखे हुए होंगे, यहाँ मैंने हाइड कर रखा है, और यहाँ टेस्ट सेंटर का नाम लिखा होगा और यहाँ पूरा एड्रेस लिखा होगा। एक बार इसको आप गूगल पर भी सर्च कर लें, नजदीक है तो इस एग्जाम सेंटर पर जाकर के आप एक बार वेरीफाई कर लें, क्योंकि ये बहुत ही जरूरी है और समय से पहले ही पहुंचना आपको बहुत जरूरी है। मैंने काफी सालों से देखा है कि स्टूडेंट लास्ट में डेढ़ बजे के बाद भी भागते हुए नजर आते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप एक घंटे पहले निकलो एक घर से और एग्जाम सेंटर पर एक घंटे पहले ही पहुंच जाओ, ताकि आपकी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हो वहां पर। इसमें आगे आपका यहाँ पर नाम लिखना है, आपका जो भी नेम है वहां पर आपका नाम लिखना है यहाँ पर, और यहाँ पर एड्रेस लिखना है। शॉर्ट में एड्रेस लिख सकते हैं, विलेज, पोस्ट, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट वगैरह आप शॉर्ट में यहाँ एड्रेस लिख दें। ये लिखने के बाद में आपको यहाँ अपना फोटोग्राफ पेस्ट करना है छोटे साइज का। छोटे साइज का फोटोग्राफ यहाँ से ही पेस्ट करके ले जाना है घर से ही, यानी कि रिपोर्टिंग सेंटर से पहले ही आपको पेस्ट करके ले करके जाना है। यहाँ आपको लेफ्ट थंब इंप्रेस करना है, ये भी पहले ही इंप्रेस करके ले जाना है। यहाँ कैंडिडेट के आपके सिग्नेचर होंगे, लेकिन ये एग्जाम हॉल में होंगे, इनविजिलेटर के सामने ये साइन होंगे यहाँ पर। तो ये सारी की सारी आपको फर्स्ट पेज पर आ, ये डिटेल्स मिलेगी। एक बार अपना सेंटर चेक कर लें, ये डिटेल्स चेक कर लें और यहाँ पर फोटो पेस्ट कर लें छोटी, और यहाँ लेफ्ट थंब कर लें और यहाँ एग्जाम हॉल में सिग्नेचर पेस्ट कर लें, सिग्नेचर यहाँ कर दें एग्जाम हॉल में। उसके बाद में ये पेज नंबर टू है, यहाँ पर आपको बड़ी फोटो लगानी है, पोस्ट कार्ड साइज की फोटो फोर इंटू सिक्स इंचेज की जो फोटो होती है वो यहाँ पर आपको पेस्ट करनी है। ये आप पहले ही पेस्ट करके ले जाएं, घर से जब निकलें तभी इसको पेस्ट करके ले जाएं। इसके बाद में यहाँ पर एग्जाम का डेट रहेगा, टाइमिंग रहेगा, फिर यहाँ लिखा हुआ है रोल नंबर लिखे होंगे, एप्लीकेशन नंबर लिखा होगा और यहाँ कैंडिडेट का नाम लिखा हुआ होगा, फादर नेम लिखे होंगे, ये सब यहाँ लिखा होगा। यहाँ इनविजिलेटर सिग्नेचर करेगा और यहाँ पर कैंडिडेट के सिग्नेचर होंगे, लेकिन ये एग्जाम हॉल में ही इनविजिलेटर के सामने ही ये सिग्नेचर होंगे आपके। यहाँ पर यहाँ पर कुछ instructions दिए गए हैं। Instructions में ये है कि आपको ये फोर एंड सिक्स इंच का जो फोटो है ये यहाँ पर पेस्ट करना है। इसमें जो सिग्नेचर होंगे कैंडिडेट के, ये लेफ्ट साइड में यहाँ सिग्नेचर होंगे, जैसे यहाँ यहाँ सिग्नेचर होंगे तो ये सिग्नेचर फोटो और इसके साथ में होंगे, और यहाँ इनविजिलेटर के सिग्नेचर होंगे राइट साइड में, यहाँ इनविजिलेटर के सिग्नेचर होंगे राइट साइड में फोटो को कवर करते हुए। इसके बाद में जो सिग्नेचर करेंगे आप फोटोग्राफ सिग्नेचर का मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद में ये आपको लेकर के जाना जरूरी है। ये जो second पेज है, फर्स्ट पेज है admit Card का, ये दो पेज लेकर के जाना है, इनके बिना एंट्री नहीं दी जाएगी। अगर आपने फोर इंटू सिक्स इंचेज का फोटोग्राफ नहीं लगाया है और ये पेज आपके पास नहीं है तो इसके बिना एंट्री नहीं दी जाएगी, तो ये आपको लेकर के जाना है। इसमें इनविजिलेटर है वो इंश्योर करेगा कि आपका ये फोटो और सिग्नेचर है वो फर्स्ट पेज admit Card पर है वो सेम ही है। तो इस प्रकार के instructions यहाँ दिए गए हैं। जो मेन instructions थे मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। अभी हम आगे बात करते हैं जो इसके बाकी instructions हैं वो क्या-क्या instructions हैं इसमें, वो मैं आपको बता देता हूं। तो फर्स्ट में यही लिखा है कि कैंडिडेट admit Card में जो एग्जाम सेंटर लिखा है उसमें टाइम से पहुंच जाएं। उसमें second नंबर पर लिखा है कि जो गेट का क्लोजिंग टाइम है वो डेढ़ बजे का है, उसके बाद में एंट्री नहीं दी जाएगी। थर्ड में इसमें यही लिखा है कि कैंडिडेट का जब तक एग्जाम कंप्लीट नहीं होता है तब तक वो गेट यानी एग्जाम हॉल छोड़ने की परमिशन उसको नहीं मिलेगी। इसके बाद में बाकी सारे जो मेन मेन हैं वो मैं आपको इसमें instructions बता देता हूं। यहाँ पर जो आपको admit Card लेके जाने हैं वो तीन पेज का admit Card होगा। फर्स्ट पेज पर इसमें कैंडिडेट्स की डिटेल होगी, एग्जाम सेंटर की डिटेल होगी, सेल्फ डिक्लेरेशन होगा, इसके अंदर अंडरटेकिंग होगी जो मैंने आपको फर्स्ट पेज में बताया था। second पेज में पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ लगाने के लिए स्पेस रहेगा और थर्ड पेज में instructions रहेंगे। तो आपके ये फर्स्ट और second पेज तो जरूरी है, चाहे instructions वाला पेज आप निकाल करके लेके जाएं या नहीं लेके जाएं, ये दो पेज admit Card के आपको लेकर के जाना जरूरी है। और इसके अंदर आप कौन-कौन से आइटम ले जा सकते हैं ये क्लियरली लिखा हुआ है। एक पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल लेकर के जा सकते हैं आप इसमें, अगर लेके जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं, अदरवाइज वहां भी अवेलेबल होता है, ये कोई जरूरी नहीं है कि आपको लेकर के ही जाना है। एक आपको छोटी फोटो लेकर के जानी है, वहां अटेंडेंस seat पर लगानी है, ये फोटो भी जरूरी है। एक तो फर्स्ट पेज पर आप छोटी फोटो पेस्ट करके लेकर के जाएंगे ही, उसके साथ एक छोटी फोटो और लेकर के जाएंगे। ये भी स्टूडेंट कभी-कभी गलती करते हैं कि ये छोटी फोटो नहीं लेके जाते हैं, तो आपको एक छोटी पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ लेके जानी है जो वहां पर एग्जाम हॉल में अटेंडेंस seat पर पेस्ट करनी है आपको। इसके बाद admit Card के दोनों पेज लेकर के जाने हैं, अंडरटेकिंग वाला पेज लेकर के जाना है और पेज नंबर टू जिस पर आपने पोस्ट कार्ड साइज का बड़ा फोटो लगाया है वो ए फोर साइज पर प्रिंट करके लेके जाना है। ए फोर साइज पर भी प्रिंट होता है ये। तो अगर आपके पीडीएफ की जो सेटिंग है वो सही नहीं है तो उसको आप ए फोर साइज की सेटिंग कर लें, तीन पेज में आ जाएगा। फर्स्ट पर admit Card की डिटेल आएगी, second पर पासपोर्ट साइज की फोटो, पोस्ट कार्ड साइज की फोटो लगाने के लिए स्पेस रहेगा और थर्ड पर instructions रहेगा। और ये सारे आपको जो फोटो वगैरह चिपकाने हैं ये आपको अंडरटेकिंग वगैरह फिल करनी एग्जाम सेंटर पर जाने से पहले ही करना है। ये एक आपको आईडी प्रूफ लेकर के जाना है। आईडी प्रूफ में आपका पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी हो गया, ट्वेल्थ क्लास बोर्ड का admit Card हो गया, registration कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, राशन कार्ड हो गया, ओरिजिनल स्कूल आईडी कार्ड हो गया जिसमें फोटो लगा हो, इन सब पर फोटो लगा होना चाहिए। और इसके बाद में अगर आपके पास और किसी प्रकार की आईडी नहीं है तो government आईडी कोई भी हो सकती है, वो government आईडी आप लेके जा सकते हैं। मोबाइल फोन में आपकी आईडी दिखाने से आपका काम नहीं चलेगा, आपको हार्ड कॉपी में ये आईडी लेकर के जानी होगी। अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं तो वो अगर उन्होंने एप्लीकेशन में सब स्क्राइब की डिमांड कर रखी है तो स्क्राइब उनके साथ में जा सकता है, उनको स्क्राइब प्रोवाइड करवाया जाएगा और उसके वैलिड सर्टिफिकेट की भी आवश्यकता होगी जो पीडब्ल्यूडी विकलांग कैंडिडेट हैं उनके लिए हैं। तो ये जो मेन मेन थे वो सारे instructions हैं इसमें, और ये instructions आप एक बार इसको download करने के बाद में रीड कर लें अच्छी तरह से। जो मेन मेन instructions थे वो मैंने आपको बता दिए हैं। ड्रेस कोड के बारे में कल मैंने एक सेपरेट वीडियो डाल दिया था, वो वीडियो आप देख सकते हैं, चैनल पर पड़ा हुआ है। आपको क्या ड्रेस पहन के जानी है। मैं आपको एक बार यहाँ पूरा का पूरा सिस्टम समझा देता हूँ। आपको सबसे पहले admit Card download करना है। admit Card तीन पेज में होगा। फर्स्ट पेज पर डिटेल्स होगी, उसको उस पर आपका पोस्ट कार्ड साइज का सॉरी पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ पेस्ट करना है, लेफ्ट थंब इंप्रेस करना है और सिग्नेचर वहाँ एग्जाम हॉल में करने हैं। आपका नाम लिखना है, एड्रेस लिखना है, ये आपको फर्स्ट पेज पे करना है admit Card के। second पेज पर आपको बड़ा फोटो यानी कि पोस्ट कार्ड साइज का जो फोटो है वो पेस्ट करना है और वहाँ पर सिग्नेचर वगैरह एग्जाम हॉल में करने हैं। थर्ड पेज पर instructions हैं, इसको आप प्रिंट करके ले जाना चाहें तो ले जा सकते हैं, अदरवाइज इसकी कोई जरूरत नहीं है। तो ये तो हो गया आपका admit Card. इसके साथ में इस admit Card के दो पेज के साथ आपका एक फोटो भी लेके जाना है आपको छोटी साइज का, जो एग्जाम हॉल में अटेंडेंस शीट पर पेस्ट करना है। इसके साथ एक आईडी प्रूफ ले जाना है। आईडी प्रूफ में मैंने आपको बता दिया है, आधार कार्ड सभी के पास होता है, आधार कार्ड ले जाएं तो बेस्ट रहता है। अगर आधार कार्ड नहीं है तो बाकी आईडी ले जा सकते हैं जो मैंने आपको बताई है। इसके अलावा आप एक ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ नहीं ले जाना है, पेन वहां एग्जाम हॉल में ही प्रोवाइड करवाया जाएगा। ड्रेस कोड के बारे में फिर से बता देता हूं, लॉन्ग स्लीव आपको नहीं पहननी है, चाहे वो शर्ट हो या टी शर्ट हो, शूज नहीं पहनने हैं, हैवी क्लोथ नहीं पहनने हैं। इसके अलावा आप सब कुछ पहन सकते हैं। सैंडल और जो स्लीपर्स हैं वो अलाउ हैं इसमें। तो इस प्रकार से ये पूरी डिटेल मैंने आपको बता दी है। एग्जाम सेंटर पर आप टाइम से पहले पहुंच जाएं, डेढ़ बजे बाद में कोई एंट्री नहीं दी जाएगी एग्जाम सेंटर पर। आपका एग्जाम दो बजे स्टार्ट हो जाएगा और पांच बज के बीस मिनट तक खत्म हो जाएगा। तो आप समय से पहले एग्जाम हॉल में पहुंचे और जो मैंने आपको ये बताया है ये सारे instructions फॉलो करते हुए ये अपना admit Card साथ में लेकर के जाएं, साथ में एक छोटी फोटो भी लेकर के जाएं, बड़ी फोटो second पेज पर पेस्ट करके लेकर के जाएं। तो ये जानकारी थी इन सब के बारे में। बाकी और जानकारी जैसे जैसे आएगी, जैसे जैसे और इंफॉर्मेशन मिलेगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप बिना टेंशन के किसी प्रकार की कोई चिंता न करते हुए एग्जाम दें। मैं ईश्वर से कामना करता हूं कि आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाए। Best of luck.